नमस्ते दोस्तों, तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी authentic South Indian sambar की recipe. शर्त अगर आपने इस तरह से sambar बनाकर तैयार किया ना तो होटल का sambar भी आप खाना भूल जाएंगे और हर बार इसी तरह से घर पर sambar बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले तुअर दाल में पानी डालकर उसे सोक करने के लिए रख देंगे। अब जब तक दाल सोक हो रही है तो हम सब्जियां देख लेते हैं जो हम sambar में यूज करेंगे। तो इसके लिए मैंने लिया है आलू, टमाटर, बैंगन, कद्दू, गाजर, प्याज, लौकी, drumstick. तड़के के लिए हरी मिर्च, लहसुन और करी पत्ता ले लेंगे। कद्दू, लौकी और drumstick का sambar में एक बड़ा ही अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपके पास इनमें से कोई वेजिटेबल अवेलेबल नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब टमाटर को छोड़कर सारी सब्जियों और दाल को कुकर में डाल दो सीटी लेकर पकाएंगे। ध्यान रहे हमें सब्जियों को ज्यादा नहीं पकाना है। इस तरह से आप कुकर में डालकर सीटी ले लेंगे तो कुछ लोगों को परेशानी होती है कि सब्जियां sambar में आती हैं या कुछ लोगों को पसंद नहीं होता है, तो आप इस तरह से सब्जियों को पहले उबाल लें जिससे कि सब्जियों का सारा फ्लेवर sambar में आ जाता है और ये सब्जियां मुंह में भी नहीं आती है। तो अब जब तक सब्जियां पक रही है हम sambar का एक सीक्रेट तड़का या मसाला बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए कढ़ाई में डालेंगे तेल, जीरा, मेथी दाना, चना दाल, साबुत धनिया, तेज पत्ता, उड़द दाल और चावल। उड़द दाल और चना दाल एक साउथ इंडियन प्रॉपर, अ, sambar को टेस्ट देंगे और चावल sambar को गाढ़ा बनाने का काम करेगा। लहसुन, हरी मिर्च, प्याज, करी पत्ता और हल्दी डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें टमाटर, लाल मिर्च, हींग, नारियल का बुरा, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास है तो डालें वरना स्किप भी कर सकते हैं। जब इसका कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए तो मिक्सी में डालकर ग्राइंड कर एक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। अब दूसरी कढ़ाई में तेल गरम कर राई, करी पत्ता, हींग, सूखी लाल मिर्च, हरी मिर्च और थोड़े प्याज और टमाटर के टुकड़े डालकर जो मसाला पेस्ट हमने बनाकर तैयार किया है उसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जब मसाला तेल छोड़ने लगे तो इसमें उबली हुई सब्जियां और दाल का मिक्सचर डाल देंगे। Sambar मसाला और नमक डालकर जितना sambar हमें तैयार करना है उतना पानी डाल देंगे। Authentic साउथ इंडियन टेस्ट देने के लिए इसमें इमली का पानी और गुड़ का प्रयोग करेंगे। लास्ट में तड़का पैन में राई, sambar मसाला और धनिया का तड़का डालकर sambar पर डाल देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप पसंद करते हैं तो डालें वरना स्किप भी कर सकते हैं। तो हमारा authentic perfect South Indian sambar बनकर तैयार है। एक बार इसे आप जरूर ट्राई करें। अगर आप इसे इस तरह से बनाकर तैयार करेंगे तो सारे होटल और बाहर का खाना आप भूल जाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like और चैनल को subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।